कुल वर्णिं स्टुटेंट्स कैसे आप सभी फ्रिगा स्कूल के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत हैं देखिए आज हमने फ्रेक्शन और डेसिमल का लास्ट जो है से फ्टर करना है बस एक लास्ट टोपिक बचाए इसमें देखिए आज हम पढ़ेंगे डिवीज बसेबिए इसमें कैसे करना पर को आपको है रोया है डिवीजिन अफ ए decimal by a whole number division of a decimal by a whole number for example suppose 3.5 is divided by 7 3.5 is divided by 7 तेखिए बच्चो में आपको एक चीज बहुत आश्जा अच्छा तरीक से बता रखिये है और सुपोस्पोस वी हाव तो डिवाइड एपोन बी सिय एपोन डि एपोन बी इस रेस्टनल नमबर ढिलाइड वयादर रेस्टनल बार दैन यह का से वीगा एपोन बी डिवाइड़ सिय अपोन जी फिर आको टा है ऐसे मल्टिप्लाइग ये नमरीटर में और इन दोनों के मल्टिप्लाइग जीनम अम्रेटर मतल्आ इसका एडी अपॉन बी सी ठीक है उमीद करता हूं कि आप कोई चीज पता होगी पहले से देखिए फ्रेक्शन डेसिमल के डिविजन में आपको यही रूल फोलो करना है ठीक है देखिए डिविजन का मतलब इस इंपलाइज 3.5 अपॉन 7 ठीक है पहले आप इसको डेसिमल से फ्री क किसे समझीए ठीक है ठीक है ठीक है 3.5 को 35 अपॉन 10 लग देता हूं मैं डिवाइड वाई 7 अब 7 सिंगल है इसके अपॉन में 1 को लिखा जा सकता है तो 35 अपॉन 10 मुल्टिप्लाइवाई 1 अपॉन 7 ओके यह इसको इसको इस तरह से हमने कर लिया ठीक है यह सिंपल था सीथ अब हो जाता है डेसिमल हम रिमू करते है तो यह तो 35 अपॉन 10 में ठीक है फिर आप रूल के इस हमसे जलिए तो 75 जा और 5 टू जा अंसर इस वन अपॉन 2 को हम डेसिमल में चेंज करेंगे तो 0.5 अपका अंसर हो जाएगा ठीक है देखें अब यहां पर क्या हुआ है कि 3.5 को हमने डिवाइड किया है 7 से इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं अब 3.5 को कि 7 से डिवाइड करेंगे तो क्या अगरे क्या एक बर डेसिमल को आप भूल देई है ठीक है आप सिधा 35 को 7 से डिवाइड करिए तो आपको पता है 75 जा 35 अब देखिए यहां पर एक डिजिट से पह इसका उल्टा आपको करना पड़े जाए डिविजन ओफ देखी इसमें से कुछ एक्जाम्पल है मैं आपको बताऊं कि कुछ एक्जाम्पल और कर लें आप साथ-साथ तो बहतर रहेगा जैसे मैं यह कहूं कि 4 4.9 divided by 3 तो डारेक्ट आप करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका यह 3 बंजा 3 3 4 12 3 3 3 2 तो देखे एक डिजित के ठीक पहले डेसिमल है तो यह आंसर में भी क्या जाएगा एक डिजित से ठीक पहले आपका डेसिमल हो जाएगा ठीक है अब देखी उसका उल्टा सुपोज वहन वहन ए होल नमबर होल नमबर होल नमबर एज डिवाइड वाई डिवाइड वाई डिवाइड वाई ए फ्रेक्शन ठीक है इसका उल्टा हम देखेंगे तो आप कैसे कर पाएंगे देखिए मैं कोई एक जम पर ले लेता हूं देखिए सुपोज फाइफ इस डिवाइड वाई टू पाइंट याज़ दो पाइंट तो एस पर रूल यह गा फाइफ अपन टू पाइंट ये फइफ टीक है अब देखिए इसको हम डेसिमल से फ्री गरेंगे तो इसके अब भून में टेंग यह जाएगा और वो 10 कहा चला जाएगा ऊपर मतलग ऐसे जिसी यह 5 है इत मींज इस 5 अपन 1 तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 25 अपन 10 छीकिए यह अपन भी अपन सी अपन डी की सेंस में आ चुका है यह ठीक है जो हम उपर डिसकस कर ले थे तो यहां कैसे आएगा 5 upon 1 multiply 10 upon 25 ठीक है तो 55 जा तो 5 तो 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 अंसर विल बी 2 अंसर विल बी 2 देखिए इसको आप ठीक समझे जैसे 5 इस डिएट बाई 2.5 तो आप इसको डिरेक्ट ऐसे करें 5 अपन 25 यह दि नमरेटर में decimal है तो आप यहां पर टैन लेखें टैन 100 यह 1000 बी लिखेंड आपको और यदि डिनॉमिनेटर में अपको का decimal है उसको रिमोट करना तो उपर लेखें आप तो डिनोमिनेटर में डेसिमल है तो यहाँ पर हमने टैन ओपर किया ते फिर से कि आपका क्या गया टू अंसर आगया ओकि ऐस तरह से आप कर सकते हैं जिए अब देखिए अगला क्या है वहन अगला देखिए आप में वहन एडेसिमल नमबर इस डिवाड़ीड बाइ अनादर डेसिमल नमबर okay when a decimal number is divided by another decimal number so for example यहापे हम ले लेते हैं suppose 37.9 okay divided by 2.7 okay तो डिविजिन का दिस इंप्लाइज ए डिवाइड बार बी मतलब ए अपॉन बी मतलब 3 37.9 अपॉन 2.7 तो देहें नम्रेटर और डिनमेटर दोनु को आप डैसिमल से फ्री करिए तो 37 यहापे डैसिमल था यहापे 9 अब हम इसको फ्री कर चुके हैं और यहापे क्या आएगा फिर 10 अब 27 यह इस डैसिमल को फ्री करेंगे तो अपको क्याएगा चैन ठीक है यह से कैंचल अब इसको आप कैंचल आउट करें किसे हो रहा ही त्री बंजा थ्री त्री टूजर जो भी है इसको आप त्री सेवंटी नाइन अपॉन ट्वंटी सेवन युदि किसी से कैंचल आउट हो रहे तो कैंचल आउट करें नहीं तो यह आपका क्या रहेगा अंसरो जाएगा आप डिवाइड करके देख लें ठीक है अब दीकी वैने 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 डेसिमल नमबर इस दिवाइड बाइ थैन हंडर थाज़न ठीक है सब्सक्राइड 2.7 divided by 10 ठीक है तो दीए यह आएगा 2.7 अपन 10 अब इसको 2.7 को हम डेसिमल से रिमू करेंगे तो 27 अपन 10 तो पहले सी एक 10 डेसिमल पाला है तो 27 अपन 100 इट मेंज देखें अब वापिस आंसर को हम किसमें डेसिमल में तो दो जीरो है डेनोमिनेटर में तो उपर टू डिजिट से ठीक पहले आपको डेसिमल लगाना है तो 27 इधर डेसिमल और यह आंसर ठीक है देखें हमने इसी तरह से मल्टीप्ल कीशन में आपको क्या बताए था अब देखिए क्या चीज़ है क्या हो रहा है यहां पर यह 2.7 है 2.7 यदि हम इसको 10 से यदि डिवाइड कर रहे हैं डेसिमल नंबर को तो डेसिमल जो आपकी लेफ्ट साइड में जाती जाएगी ठीक है लेफ्ट साइड में और यदि उसको हम मल्टिप्लाई कर रहे हैं तो राइड साइड में डेसिमल जाती जाएगी तो पॉइंट सेवन टैन से मल्टिप्लाई किया है तो डेसिमल यहां पर आ गई है 27 पॉइंट आगे कुछ होगा पॉइंट जीरो कर सकते हैं इसको हम तो डेसिमल उदर जा रहा है सुपोज 4.5 मल्टिप्लाई वाइड थाउज और यहां पर लेता है 4.5 मल्टिप्लाई भाई मल्टिप्लाई भाई थाउजन तो अब डिवाइड करने हैं तो 3 इसको हम लिकेंगे 4.5 अपॉन थाउजन ठीक है अब डेसिमल से फुरी करेंगे तो 45 डिवाइड थाउजन और इंटो 10 मार्लों 45 अपॉन यह जाएगा आप 10,000 तो देखें यह क्या हो गया अब 1,2,3,4 ओपर जो है अनमरेटर में 4 डिजिट से इधर 4 डिजिट रहेंगे राइट साइड में तब जाके डेसिमल इधर आएगा तो यहां पर तो 2 डिजिट हैं 5,4 तो 2 हमने अक्स्ट्रा 0 लगाने पड़ेंगी उसके बाद यह डेसि 1000 अब इसको पॉइंट से रिमूव करें इसको यह डेसिमल हमने हटा दे जिर इसका अंसर क्या रहेगा 4500 4500 किया कि यदि हम डिवाइड करने हैं तो डेसिमल इधर आती जाएगी और मल्टिप्लाई करने हैं तो डेसिमल राइट साइड में मोग रहेगी यह नंबर ओफ जिरो के उपर डिपेंड करता है अब देखिए आपके अक्साइज से डिलेटिड कुछ कुश्यन है जो मै मैं बीच-बीच में एकाद करा देता हूं बाकि आपको घर से करना पड़ेगा देखिए कुछे क्यूशन है यहां पर अक्साइज से एर्लेटिड है 3.96 डिवाइड बई 4 इसको अपने करना है तो विशलीन यह तो इसमें कोई दिक्ट नहीं है यह तो लॉल नंबर को हमने एक वोल नंबर से डिवाइड करना तो जो क्यूशन टाहेगा उसमें टू डिजिट से ठीक पहले आपने decimal लगा देना है तो यह आंसर है इसका हम डिरेक्ट डिवाइड कर लें 499 36 49 36 सुदिखे 99 ओके अब देखे टू डिजिट है यहां पे तो इदान सर्कुशन में वे टू डिजिट से ठीक पहले आपको क्या करना पड़े देखेंगा डिजिमल लगाना पुदिए यहां पे डिजिमल आएगा और यह आपका अंशर हो जाएगा एकाद ओर ले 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 देंश में एक जम्पल हम से हमें 98.53 डिवाइड़ वाइं वाइं अंडर्ड डिवाइड करने हैं तो डिजिमल का प्याद देगी यह प्यांस रिविल भी 9853 आपको क्या हो जाएगा अंचर हो जाएगा ठीक है एक आज अग्यम्पल ओर ले लेते हैं हम देख लिए आप 37.8 divided by 1.4 तो 37.8 1.4 यहां पर वन डिजिट है यहां पर भी वन डिजिट है तो कोई फरक नहीं पड़ेगा अंसर में सेम डिजिट पर है तो कैंसल हो जाएंगे कैसे देखिए दोनों को आप रिमू करिए डैसिमल से फ्री कि दिए इसको हम फ्री करेंगे तो यहां पर 10 इसको करेंगे तो इसकी तो है नम्रेटर में 10 तो 10 से 10 आपको डारेक्ट इसको इससे डिवाइड कर देना है तो 14 टूजा अब बचेंगे यहां पर नाइन सेवन दा ठीक है तो आंसर विल भी 27 ठीक है अब इसमें एक आदग जंपल और ले लें तो आप जैसे हम बात करें सेवन्टी सिक्स पॉइंट फाइफ डिवाइड डिवाइज जीरो पॉइंट वन फाइफ तो देखिए अबस आप डेसिमल का ठीक डंग से रिमूव करें आपको दिखत नहीं होगी यहां पर डेसिमल है और यह जीरो पाइंट है वन फाइफ तो देखिए नमरेटर में वन हैं हंडर्ड और यहां पर कितना करना पड़ेगा टैन कि देखिए इसको डेसिमल से फ्रीग एंगे तो वन डिजीट तो अपन में 10 इसको फ्रीगे तो यह टो डिजीट से ठीक पर डेसिमल है तो ऊपर अंडर्ड तो इससे यह कैंचल आप फाइफ तूजा और फाइफ त् त्री तूजा शिक्स त्री फाइफ जा त्री फाइफ जा तो फाइफ त्टेन तैन एलेवन और यह फाइफ अंडर्ड टैन आपका क्या हो जाएगा अंसर ओके तो इस तरह से आप इन किश्चिनों को कर सकते हैं कि एम from थाइक यू ठाइब व बुक्राइब को